नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। और जैसा मैंने वादा किया था, आज के इस वीडियो में M31s का Android 11 के साथ कैमरा ऐप कैसा चल रहा है और इमेजेस किस तरह की आ रही हैं वो रिव्यू मैं छोटा सा लेके आया हूं। ऑल्सो HDR जो M51 में नहीं चल रहा था, क्या वो M31s में काम कर रहा है, आइए देख लेते हैं। तो M31s की अगर मैं बात करूं कैमरा की, तो जैसा कि अभी तक आप सब लोगों को पता ही होगा कि 64 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी सेंसर आपको M31s में मिल जाता है, जिसके साथ 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मिल जाता है, 5 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस मिल जाता है जो कि मेरा बहुत ही फेवरेट फोटोग्राफी का तरीका है। और साथ में आपको 5 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसिंग कैमरा मिल जाता है, लेंस मिल जाता है, जिससे कि आपको पोर्ट्रेट मोड में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो अगर मैं आपको तस्वीरों में दिखाऊं तो 64 मेगापिक्सल की जो इमेजेस हैं वो काफ़ी क्रिस्प और काफ़ी अच्छी आ रही हैं। अब कंपैरिजन मैंने किया था पुराने जब Android 10 था उससे, तो मुझे कोई ख़ास डिफरेंस इस तरह का लगा नहीं। मे बी थोड़ा सा कलर्स में फ़र्क आए हैं, माइन्यूट कलर्स में फ़र्क आए हैं, बहुत ही कम फ़र्क आया हुआ है शायद, बट वो भी अगर आप एकदम पिक्सल पीप करें इमेजेस को साइड बाय साइड Android 10 और Android 11 की इमेजेस को देखें तो शायद कहीं ना कहीं एक्सपर्ट आइज़ अगर आपकी हैं, अगर आपको तस्वीरें देख के आपको आदत है तो ही आप जो है दोनों का डिफरेंस को समझ पाएंगे। तो ओवरऑल नॉर्मल जो कैमरा है मेरा उसमें इतना कोई डिफरेंस है नहीं, बट HDR की अगर मैं बात करूं, ऑटो HDR मेरा स्विच्ड ऑन था हमेशा और काम बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया, ऐसा मुझे लगा। मुझे कभी भी नहीं लगा कि ऑटो HDR की वजह से मेरी इमेजेस ओवर एक्सपोज हो रही थी या कलर्स जो है वॉश्ड आउट हो रहे थे, जिस तरह की फ़ोटोज़ M51 में आ रही हैं HDR के साथ। तो थैंकफुली M31s में HDR का कोई भी इशू मुझे तो एटलीस्ट नज़र नहीं आया है। क्या आप लोगों को कोई प्रॉब्लम्स हो रही हैं कैमराज में M31s की, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और कोशिश करूंगा कि उस प्रॉब्लम का हल निकाले हम और आप साथ बैठ के। बात करते हैं अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की, तो उसमें भी इमेज क्वालिटी में कोई ऐसा फ़र्क नहीं आया है, इमेज क्वालिटी सेम ही है। अब अगर तीन कैमराज में से मैं बात करूं बेस्ट क्वालिटी की, तो मुझे लगता है कि जो नॉर्मल लेंस है, नॉर्मल एंगल लेंस है, जब आप कैमरा ऐप खोलते हैं उसमें जो पहला फ़ोटो लिखा हुआ है नीचे, वो जो लेंस यूज़ करता है नॉर्मल लेंस ऑटो मोड में, वो सबसे बेहतरीन लेंस है। Because ultra wide में अगर लाइट कम है तो कहीं ना कहीं इमेज क्वालिटी में हिट ज़रूर मिलता है, एक डाउनग्रेड जिसको हम कहते हैं वो ज़रूर मिलता है। क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ, अगर कवरेज की बात करूं वाइड एंगल की, तो बहुत ज़्यादा वाइड एंगल है, फैंटास्टिक एंगल ऑफ फोकल लेंथ है वो। और ग्रुप फोटोज़ में या आप कुछ वाइड लैंडस्केप वगैरह लेने के शौकीन हैं तो आपको वाइड एंगल लेंस में काफ़ी मज़ा आने वाला है, स्पेशली अगर लाइट आपकी अच्छी है। अगर लाइट थोड़ी सी लो है तो मैं हमेशा की तरह सजेस्ट करूंगा कि नाइट मोड यूज़ करिएगा। अब नाइट मोड में भी आप वाइड एंगल का इस्तेमाल कर सकते हैं, which is a very very good thing. तो लाइट कम है, shift to night mode, because night mode के थ्रू आपके हाईलाइट्स और शेडोज़ का डिफरेंस जो है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है कैमरा M31s का वो मैनेज करता है, जिसकी वजह से कॉन्ट्रास्ट हो, कलर्स हो या ओवरऑल शार्पनेस हो, वो काफ़ी बेहतरीन आ जाती है। तो कैमरा ऐप बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तीसरा लेंस है मैक्रो लेंस, जो कि मेरा फेवरेट लेंस आप कह सकते हैं। ऑफ कोर्स मैक्रो लेंस होने के वजह से ये ऑटो फोकस नहीं करता है। जितने लोगों को ये लगता है कि यार मेरा मैक्रो लेंस फोकस नहीं करता है, क्या ये कैमरा लेंस की इशू है? नहीं, ये कैमरा लेंस का इशू नहीं है, because macro lens is not an auto focus lens. जैसे ही आप टैप कर देते हो कैमरा में आपके और फोकस कर देता है कोई भी इमेज, मैक्रो लेंस में वो कैपेबिलिटी नहीं है, because macro lens में आपको करना क्या है, ये अगर आपका सब्जेक्ट है और ये आपका कैमरा है तो आपको सब्जेक्ट के नज़दीक अपने कैमरा को लाते जाना है और 3 से 5 सेंटीमीटर का डिफरेंस जब आपके सब्जेक्ट और कैमरा लेंस में होगा तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि आपका जो सब्जेक्ट है वो शार्प हो चुका है या फोकस में आ चुका है। तब आपको लेंस को क्लिक कर देना है, फोटोज़ को क्लिक कर देनी है। अगर आप दूर जाते रहोगे तो आप देखोगे कि आपका सब्जेक्ट जो है वो ब्लरी हो गया है, वो एकदम धुंधला हो गया है, दिख नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि मैक्रो लेंस जो है मेरा वो मैनुअल फोकस लेंस है, ऑटो फोकस लेंस नहीं है। मैनुअल फोकस का लेंस का मतलब ही यही होता है कि सब्जेक्ट के आपको करीब लाते जाना है, कैमरा को फिजिकली आप टैप करके ऑटो फोकस का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो उस वजह से आपको ये शायद लग सकता है कि आपका मैक्रो लेंस काम नहीं कर रहा है, but macro lens is working perfectly fine. It's just that आपके सब्जेक्ट को फिजिकली एक जगह रखते हुए आपको अपने कैमरा को मूव करना है आगे, सो that जब 3 से 5 सेंटीमीटर का डिफरेंस आपके सब्जेक्ट में और कैमरा के लेंस में हो तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि आपका सब्जेक्ट शार्प हो चुका है। तो बात करते हैं इमेज क्वालिटी की मैक्रो लेंस की, वो बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही शार्प है, बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रास्टी इमेजेस हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। क्या कोई इंप्रूवमेंट है Android 11 होने के बाद? मुझे पर्टिकुलरली तो नहीं लगा, बट ओवरऑल इमेज क्वालिटी पहले के जैसी ही है, which means it's really really fantastic. Auto focus में मैक्रो लेंस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, नॉर्मल लेंसेज की बात कर रहा हूँ। ऑटो फोकस में मुझे लगा कि थोड़ा इंप्रूवमेंट शायद हुआ है। Auto focus has become a little quicker, मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा स्विफ्ट हो चुका है, थोड़ा सा फास्ट हो चुका है, जैसा M51 में भी मैंने नोटिस किया था। Android 11 के अपडेट के बाद ऑटो फोकस जो है वो थोड़ा सा माइन्यूटली फ़र्क उसमें पड़ा है, बेहतर हो गया है।
अब वीडियोस की अगर मैं बात करूं तो वीडियो में भी कोई अंतर नहीं आया है। 60 FPS का ऑप्शन नहीं जोड़ा है सैमसंग ने अब तक। I hope future update अगर कोई करे तो 60 FPS का ऑप्शन कहीं ना कहीं जुड़ जाए, बट इस वक्त हमारे पास 4K 30, 1080p में 30 और ऑफ कोर्स 720p में भी 30 का ऑप्शन है। स्लो मोशन का ऑप्शन ज़रूर है, but then again slow motion के ऑप्शन को यूज़ करने के लिए आपको लाइट अच्छी होनी पड़ेगी। अगर आप अंदर घर के अंदर या आर्टिफिशियल लाइट में शूट करते हो स्लो मोशन तो आपको जो है फ्लिकरिंग महसूस होगी। ये भी आपके कैमरा का फॉल्ट नहीं है, ये सिंपल फिजिक्स है कि कैमरा का लेंस आपका रिफ्रेश रेट जो है लाइट के हिसाब से अंदर आर्टिफिशियल लाइट के हिसाब से मैनेज नहीं कर पाता है। तो स्लो मोशन अगर आप शूट करना पसंद करते हैं तो वो you make sure कि आप बाहर जाके बेहतरीन लाइट में, सनलाइट में आप स्लो मोशन शूट करें। वीडियो क्वालिटी भी अच्छी है, फोटो क्वालिटी भी ओवरऑल अच्छी है। पोर्ट्रेट मोड की अगर मैं बात करूं तो उसमें भी ब्लर में, बोके में कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, ना ही कोई नया ऑप्शन पोर्ट्रेट मोड में ऐसा जुड़ा है जो कि मैं इस वीडियो में अलग से बता पाऊं आप लोगों को। तो क्या कैमरा ऐप में कोई इम्प्रूवमेंट है? ऑटो फोकस में इम्प्रूवमेंट है, वन। सेकेंडली HDR इसका काम कर रहा है, मैंने डबल चेक किया है ऑटो HDR on करके, काम ज़रूर कर रहा है। इम्प्रूवमेंट उसमें हुई है नहीं हुई है वो दूसरी चीज़ है, बट जैसे M51 में HDR काम नहीं कर रहा है अब तक अपडेट के बाद, वैसा प्रॉब्लम M31s में नहीं है। तो auto HDR is working fine, images are coming out to be very crisp and colourful and sharp, जो कि हमें चाहिए। हमको क्या चाहिए यार, जब हम और आप फोटोज़ क्लिक करें तो फोटो जब हम देखें तो उसमें कलर्स, कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस, ये तीनों चीज़ जो है अच्छी तरह खिल के आए, तो वो ज़रूर जो है खिल के आ रहा है M31s में। तो ये छोटा सा मेरा कैमरा का ओवरव्यू या रिव्यू कह लीजिए आप लोगों के लिए था। अगर आपको लगता है कि आपके M31s के कैमरा में कोई इशू है या आपको कोई भी मोड में शूट करने में आपको कोई परेशानी हो रही है, चाहे वो प्रो मोड हो, चाहे वो ऑटोमेटिक मोड हो, चाहे मैक्रो मोड हो, चाहे वाइड एंगल मोड हो, चाहे पोर्ट्रेट मोड हो, ज़रूर नीचे कमेंट में छोड़ दीजिएगा और कोशिश करूंगा कि एक और वीडियो बनाऊं। जो भी आपको इश्यूज़ है ना, एक कॉमन इश्यूज़ अगर मुझे कोई दिखेगा कमेंट्स पे, तो उन कॉमन इश्यूज़ को सॉर्ट आउट करने के लिए एक सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए मैं ज़रूर बनाऊंगा। तो इसी के साथ इस वाले वीडियो को करूंगा अंत। Android 11 के साथ M31s का एक ओवरऑल ओवरव्यू या रिव्यू भी जल्दी ही आने वाला है, उसका भी इंतज़ार ज़रूर कीजिएगा, because ये कैमरा का रिव्यू है। एक अलग से फुल रिव्यू Android 11 के बाद कैसा परफॉर्म कर रहा है M31s overall, उसका भी ज़रूर बनाएंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को करूंगा अंत। लाइक करके जाना है, सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो यार क्या कर रहे हो, जाओ सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबा के जाना जाने से पहले। मिलता हूं बहुत ही जल्द एक और नए वीडियो में। नमस्कार।